मंत्री परशण मेरे साथ ही, इसी धर्ति के संतान, क्यूज गोईल जी, अर्विन सावन जी, रामदास आठवले जी, सभी विशेश महानुभाव, मेरे पैरे भाईयों और बेहनों, नमस्कार मुंबेकर, गनपती बाप्पा, गनपती बाप्पा, गनेश उत्सवाचा, आपना सरवाना, खूब खूब सुबेच्चा, यहाँ आने से पहले, मुझे पारले में, लोकमान्य सेवा संग में, गनपती बापा के दर्शन का सवभाग्य मिला, इस वर्श, लोकमान्य सेवा संग के गनपती बाप्पा के लिए, जिस परंपरा का विस्तार किया, आज उसकी गुंज, देश, विदेश में भी है, हमारे नए गवर्णर स्री यहाँ आए हैं, शुमान कोशिया रिजी, बहुत कम लोगों को मालूम होगा, वे उत्राखंड के बहुत यश्श्वी मुक्ष मंत्री रही हैं, और इससे भी बड़ी बात, जिसका उल्लेक करने में मुझे गर्व महसूस होता है, कि जब मैं भारतिय जन्रता पार्टी के संगठन का कायर करता था, कभी उत्राखंड का प्रभारी हुआ करता था, तो उनी के माज़र्शन में मैं काम करता था, साथियों मुंबई और महराष्ट के लोगों की सादगी और उने मुझे हमेशा अभीभूत कर देता है, चुना और प्रचार के दोरान महराष्ट में यहां के अनेक शेहरों में गया, आप लोगों से समवाद किया, मुंबई में तो जो रात में सभा हुई थी, उसकी चर्चा कई दिनों तक चली थी, इस नेह के लिए, इस आशिरवाद के लिए, मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ, बनते बिगडते मौसम के बीच, आज भी आप अपना समय निकाल कर, इतनी बड़ी तादाज में आकर के, इस कारकम की शोभा बढ़ाई, ये आपके मिजाज की पहचान है, और आपके सपनों का संकेद भी है, साथियों, मैं रशिया में था, तब भी मुझे, मुंबई का हाल मिल रहा था, मैं कल सुबई ही वहाँ से लोटा, और फिर शाम को बैंगलूरू चला गया, बैंगलूरू में राद भर इश्रों के अपने विज्ञानिक साथियों के साथ रहा, उन्होंने जो होंसला दिखाया है, उसे देख करके मैं बहुत प्रभावी था, अपने लक्ष के लिए कैसे दिन रात एक कर दिया जाता है, कैसे विप्रीत से विप्रीत परिस्थिती में भी, बड़ी से बड़ी चनवती में भी, पूरी तनमयता के साथ, कैसे अपने लक्ष को प्राप्त किया जाता है, ये इसरों के हमारे वैज्ञानिकों, हमारे इंजिनियोरों से हम सब सीख सकते हैं, भावी और भावनों, हमारे साथ रेक प्रकार से ज्ञान का भंडार है, भरतोहरी ने कहा था, प्रारभ्यते न खलू विग्न भयन निचै, प्रारभ्य विग्न विहीता विरमंति मध्या, विग्ने ही पुनह पुनरपी, प्रतियंत्यमाना हा प्रारभ्यत मुत्यमुगुणा न परित्यजन्ति, याने किसी भी लक्ष को प्राप्त करने के लिए प्रयास करने वाले तीन तरह के लोग होते हैं, सबसे नीचले पाइदान पर वो लोग होते हैं जो रुकावटों के डर्स से कभी काम की शुरुबाती नहीं करते हैं, इसके बाद मद्यस्तर के और मद्यस्तर पर कुछ लोग ऐसे होते हैं, जो काम तो शुरू कर देते हैं, लेकिन पहली रुकावट आते ही नौ दो ग्यरा हो जाते हैं, भाग जाते हैं, इन दोनों तरह के लोगों से अलग, सबसे उचे स्तर पर वो लोग पहुंचते हैं, जो लगातार रुकावट के बावजूद, बड़ी से बड़ी चुनोतियों के बावजूद, निरंतर प्रयास करते हैं, और अपने लक्ष को प्राप्त करके ही दम लेते हैं। साथ्यों इसरों और उसके साथ काम करने वाले लोग, ये तीसरी प्रभुत्ती वाले लोग हैं। जब तक लक्ष प्राप्त नहीं हो जाता, वो न रुकते हैं, न ठकते हैं, न बैड़ते हैं। अब मिशन चंद्रियान में एक रुकावट आज हमने देखी हैं। लेकिन इसरों के वाईगानिक तब तक नहीं रुकेंगे, जब तक मंजिल पर नहीं पहुँच जाते हैं। चांद पर पहुँचेने का सफना पूरा हो करके रहेगा। और साथियों, हमें ये भी याद रखना है, कि चंद्रियान के साथ भेजा गया ऑर्बिटर, अभी वहीं है चंद्रमा की परिक्रमा कर रहा है। ये भी एक आइतिहासिक उपनब्दी है। मैंने मुंबई के लोगों की स्पिरीट के बारे में बहुत सुना है, देखा है, अनुभव किया है। आज इसरों के लोगों की स्पिरीट देखी और समझी, तो मुझे जरूरी लगा कि आप से भी उन बातों को जड़ा शेयर करो। भाई और भेनों, अपने संकल्पों के लिए निरंतर प्रयास, गणेशोथ्षव की उमंग और इसी महोल में, आज महराष्ट में हजारों करोड रुपिय की योजनाओं का स्री गणेश हो रहा है, सुभारंभ हो रहा है। मुंबई के बात, मेरा औरंगाबाद जाने का भी कारकम है, वहाँ भी अनेक परियोजनाओं की शुरुवात होगी है। मैं विशेश कर, मुंबई और उसके सब अर्बन, इलाकों में रहने वाले लोगों को बहुत बहुत सुब कामनाई देता हूँ। बीस हजार करोड रुपिय से जादा का काम आज यहाँ शुरू हो रहा है। नई मेट्रो लाइन हो, मेट्रो भवन हो, मेट्रो स्टेशन में सुविधाओं का विस्तार हो, बांदरा कुर्ला कॉंप्लेक्ट को इस्टरन एक्स्प्रस हाइवे से जोडने का प्रोजेक्ट हो। यह सभी परियोजना हैं, मुंबई के इन्फास्रेक्टर को नया आयाम तो देगी ही, यहां के लोगों के जीवन को आसान बनाने वे भी मदद करेगी। बांदरा कुर्ला को एक्स्प्रेस हाइवे से जोडने वाला प्रोजेक्ट तो लाखों प्रोफेशनल्स के लिए बहुत बड़ी राहत लेकर के आएगा। बीकेसी तो बिजनेस एक्टिविटी का बहुत बड़ा सेंटर है, अब यहां आना जाना और आसान होगा, कम समय में हो पाएगा, और अब तो मिनिटों में मुंबई, हर कोई आवाज करता है, मिनिटों में मुंबई, इन सारी परियोजनाओं के लिए, मैं आप सभी को, हर मुंबई करको, बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, साथियम मुंबई वो शहर है, जिसकी गती ने, देश को भी गती दी है, यहां के परिशमी लोग, यहां के प्रफेशनल्स, यहां के माताएं, बहने, युवा, आप सभी लोग, इस सहर से प्यार करते हैं, गर्व से कहते हैं, मी मुंबई का है, बीते पांच वर्षों में, आमची मुंबई के इंफार्सेक्टर के सुधारने के लिए, हमने बहुत इमानदारी से प्रयास किया, यहां प्रणरीजी की सरकार ने, मुंबई और महाराज के एक-एक प्रोजेक्ट के लिए, कितनी मेहनत की हैं, यह मैं भली भाती जानता हूँ, आज इनी सब प्रयासों का ही असर है, कि मुंबई में धिरे-धिरे, बढ़लाव आने की शुरुवात हुई हैं, और मैं इससे सबसे सकारत पक्ष यह देखता हूँ, कि वर्तमान के साथ ही बविश्य की जरुरतों, आने वाले दसकों की आवश्यक्ताओं के हिसाब से अभी से काम किया जा रहा हूँ, भाई और बहनों, आज जब देश फाइव ट्रिलियन डॉलर एकोनोमी के लक्ष की तरफ बढ़ रहा है, तब हमें अपने शहरों को भी 21 सदी की दुनिया के मुताबिक बनाना ही होगा। मुबिलिटी हो, कनेक्टिविटी हो, प्रोडक्टिविटी हो, सस्टेनिबिलिटी हो, या फिर सेप्टी, हर लिहाज से, एक बहतर व्यवस्ता हमें तयार करने है। इसी सोच के साथ, हमारी सरकार, अगले पाँच साल में, आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर पर, सो लाग करोड रुपिय खर्च करने जा रही है। इस राची का बहुत बड़ा लाब, मुंबे के साथ साथ, पूरे महराश्टर के तमाम शहरों को भी होने वाला है। साथियों, देश भर में, शहरों में, मॉबिलिटी को, ट्रांस्पोर्ट को बहतर बनाने के लिए, हम एक इंटिगरेटेड सिस्टिम पर बल दे रहे हैं। रोड हो, रेल हो, मेट्रो हो, ऐसे हर माध्यम को, एक दूसरे से कनेक किया जा रहा है। आज यहां, मॉंबई मेट्रोपुलिटीन रीजन, उसमें बहतर पुब्लिक ट्रांस्पोर्ट सिस्टम तयार करने के लिए भी, एक वीजन डॉक्यमेंट रिलीज किया गया। यहां, मॉंबई मेट्रो के विस्तरी करन से निरंतर जूढने का मौका मिलता रहा है। करिब डेजलाग करोड रुपिये की लागत से मेट्रो नेट्वर्क का विस्तरी हाग किया जा रहा है। अभी मुंबई में सिर्फ 11 किलो मिटर का मेट्रो नेटवर्ग है, लेकिन 2023-2024 तब तक ये बढ़कर सवा 300 किलो मिटर से अधिक हो जाएगा. इसका सबसे बड़ा लाब ये होगा, कि आज जितने लोग मुंबई में लोकल रेल से रोज सफर करते हैं, वग उतनी ही क्यपेसिटी मेट्रो की भी हो जाएगी. लोकल को आदोनिक बनाने के साथ ही, मेट्रो के विस्तार का ये कॉमिनेशन, मुंबई की बरतमान जरूरतें पूरी करने के साथ ही, आने वाले वर्षों के लिए भी तयार करेगा. सात्यों हम सिर्फ मेट्रो लाइन ही नहीं, सर्ब उच्छे ही बिसा रहा है सा नहीं, बलकि लाइनों पर जो मेट्रो दोड़ेगी, उसके कोज भी भारत मेहीं बन रहे हैं. थोड़ी देर पहले ही मैंने मोकप कोच को देखा है, मेके नीजिया के तहद बनने वाले ये आधुनिक मेट्रो कोच, मूम मेट्रो को सुरक्षीत और सुवीजाजरक और किफायती बनाने वाले हैं. बाइवर बैनों इंफास्टेक्टर का जितना रिष्टा एकोनामी से हैं, इस अफ लिविंग से हैं, उतना ही एमप्लोईमेंट से भी हैं. इंफ्रा पन्निवेश का मतलब है, उतना ही रोजगार के नए आउसर बनना हैं. अगर मैं सिर्म मुंबई में शुरू हुए मेट्रो के कारियों की बात करूँ, तो इसे दस हजार इंजीनियर और चालीस हजार स्कील्ड और अंस्कील्ड लोगों को रोजगार के मौके मिलेंगी. भाई और बहनों, इंफास्ट्रक्चर का जो काम गाउँ में हो रहा है, शहरा में हो रहा है, वो स्थानी अस्तर पर जिस तरह एंप्लूमेंट पैदा करता है, छोटे-छोटे वापारियों के लिए बिजनेश के मौके बनाता है, उसकी बहुत चर्चा लोग करते नहीं है. संबावत हा, इसकी एक बज़े ये भी रही है, कि आज जी स्पीड और स्केल पर काम हो रहा है, वो पहले कभी हुआ ही नहीं. इसलिए इस और लोगों का ध्यान भी कम होना बहुत वाभावी की. अब जब स्थितियां बदल रही है, तो ये विशे भी अब चर्चा में आना शुरू होगा. सोचिए, क्या कोई पहले सोच भी सकता था, कि बरसों से अटका हुआ नवी मुंबई एरपोर्ड का काम, मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक का काम, मुंबई अमदाबाद बुलेट ट्रेंड का काम, इतने व्यापक रुप से शुरू होगा, इतनी तेज जित से आगे भड़ेगा, ये सारे प्रजेक्ट मुंबई और आसपास के लोगों के रोजगार के अनेक और नए अवसर दे रहे हैं, भाई और बेनो, जब मैं स्पीड और स्केल की बात करता हूँ, तो मेरे पास इतने उदान होते हैं, कि उन्हें गिनाते गिनाते, शायद शाम हो जाए, आज यहां मैट्रो के बड़े प्रोजेक्ट शुरू हुए हैं, तो मैं उसी का उदान आपको देना चाहता हूँ, साथ हमारे देश में, पहली मैट्रो तीस, पैतीस साल पहले शुरू हुई थी, इसके बार, दो हजार चौदा तक, कुछ ही बड़े शहरों में मै मैट्रो चल पाईए, आज देश में 27 शहरों में मैट्रो या तो शुरू हो चुकी हैं, या निकट भविश में शुरू होने वाले हैं, आज देश भर में पहुने 700 किलोमेटर मैट्रो लाइन ओपरेशन, चार सो किलोमेटर की मैट्रो सेवा, बीते पांच वर्ष में शुरू ही हैं, सोचिए, आजा से जादा मैट्रो लाइन पिछले पांच साल में जुड़ी हैं, और अभी साड़े आठ सो किलोमेटर से अधिक की मैट्रो लाइन पर काम चल रहा हैं, भाई और भेनों, करीब करीब 600 किलोमेटर की नई मेट्रो लाइनों की स्विकृति, पिछले पांच साल में देजी गई हैं, मुंबई हो, पुणे या नाकपुर, मेट्रो इनके काम इसी दोलों शुरू हुए, और मैं फड़नविजी की प्रथन सा कहूँगा, कि इन परियोजनाओं पर बहुत तेजी से काम किया जा रहा हैं, भावी और बहनों, देश को 21 भी सदी के आधुनिक इन्फासक्तर से युक्त करना, देश को तेज गती से आगे बढ़ाने के लिए बहुत आवश्यक हैं, आध देश के इन्फासक्तर को एक होलिस्टिक तरीके से विक्सित करने पर काम चल दा है, टुकड़ो टुकड़ो में नहीं, एक भारत, स्रेश्ट भारत के नजरिये के साथ ही हम आगे बढ़ रहे हैं, वन नेशन वन पावर ग्रीट से लेकर, वन नेशन वन मोबिलिटी कार तक, वन नेशन वन टैक्ट से लेकर, वन नेशन वन नेट्वर्क अप्टिकल फायवर तक, पूरे देश्ट में हमारी सरकार आधुनिक इंफल सेक्टर का दिर्मान कर रही है भाई और भेनों हम सभी का ये दाइत्व है कि हमारी बच्चे हमारी आने वाली पीडिया उस परेशानी में न रहें जिससे हम रहते आए हम बच्चों को विरासत में परेशानी न दे हर व्यक वाला सुधार देश की स्थिती में सुधार ला देता है हमें अपना वर्तमान अतीत के सपनों को पूरा करने के साथ ही बविश की तयारों में भी खपाना होगा देश बविश्य के लिए आच्चे तयार होगा तभी आपके बच्चे सूखी जीवन बिता पाएंगे आपके आशिरवात से नई सरकार बनने के बार हमारी सरकार ने जो फैसले लिए वो भारत वाशियों के भविश्य को मजबूत करेंगे सुरक्षित करेंगे साथ्यों देश के जनता ने जो जनादेश दिया था उसका सम्मान करते हुए सही दिशा में अनेक महत्वपून फैसले लिए गए इस सरकार को सो दिन हो रहे हैं और इन सो दिनों में ही ऐसे ऐसे कार्य हुए है जो अपुद्पूर्व भी है अईतिहासिद भी है जल जीवन मिशन की शुरुवात हो या फिर देश के हर किसान को किसान सम्मान निदी के दारे में लाने का फैसला हो हमारी मुस्लिम बेहन बेटियों को तीन तलाक के संकर से मुक्ति दलारे वाला कानून हो या बच्चों की सुर्प्सा से जुड़ा कानून हर छेत्र में बहुत तेजी से काम किया जा रहा है लेकिन सरकार के इन फैसलों और इन कारियों के बीच आपकी सेवा के बीच मैंने एक और संकल्प लिया है यह संकल्प है जादा से जादा लोगों को जादा से जादा अवसरों पर अपने दाईतों के प्रति सजग करने का एक भारतिय एक संकल्प लोगमानिय तिलक जी ने कहा था स्वराज मेरा जन्मसीद दिकार है आजादी के 75 साल होने वाले हैं हमारे लिए नया मंत्रा है सुराज हम देश वास्यों का करतव्य है एक भारतिय एक संकल्प के साथ मैं आपसे प्रार्थना करूंगा अपना तय किया हुआ संकल्प एक तो आप संकल्प जरूर करें और जो संकल्प करें देश हित के लिए करें और संकल्प पूरा करने के विशे में कभी भी पीछे नहटें आप लोग मुंबई के हित में महराज तक हित में जो संकल्प लेना चाहें वो संकल्प ले सकते हैं वैसे इस हुजाओ मैं आपको अभी ही दे सकता हूँ आप मानेंगे क्या आवाज थोड़ी दिरी हो गई है मानेंगे पक्का मानेंगे पूरा करेंगे अकेले भी करेंगे मिलकर के भी करेंगे साथ्यों बप्पा की विदाय के दोरान साथ्यों बप्पा के विदाय की दोरान बहुत सारा प्लास्टिक और दुसरा बेश्ट हमारे समंदर में चला जाता है इस बार हमें कोशिश करनी है कि ऐसा सामान जो जल प्रदूशन बढ़ाता है उसको पानी में नहीं बहाएंगे इतना ही नहीं विशर्जन के बाद हम अपने अपने स्तर पर समंदर से मिठी, नदी, सहीद, पानी के दूसरे स्तरोतों को प्लास्टिक मुक्त करने में जुटेंगे आप ये काम करेंगे जड़ा पीछे से आवाज आजाए करेंगे पक्का करेंगे मुझे पुरा विश्वाद है कि आपका यही उत्सा पूरे देश को प्लास्टिक मुक्त करने में बहुत बड़ी भूमी का निभाएगा एक बार फिर आप सभी को विकास के तमाम प्रोदेश के लिए अनेक अनेक शुब कामनाएं बहुत बहुत बढ़ाई उत्साव के समय तमाम विस्तताओं के बीच भी आप यहाँ पधारे इसके लिए मैं रदय से आपका अभार व्यक्त करता हूं जै मुंबई जै माराश्टा भारत माता की भारत माता की भारत